तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास contactor, ये है contactor. इसके बारे में काफ़ी डिटेल्स में बात करने वाले हैं, चाहे सेंट्रल एसी हो या फिर डक्टेबल एसी हो, बड़ा यूनिट जो भी हो, मतलब जो भी आउटडोर से इंडोर को जाता है कनेक्शन, उसमें contactor लगा होता है। इसका नाम है contactor. ये डक्टेबल एसी का है, थ्री फेस का। जो सेंट्रल प्लांट, जो कि बड़े बड़े एसी जो होते हैं, डक्टेबल है, प्लांट एसी है और HVAC और वीआरएफ, जितने भी सिस्टम होते हैं उस सारे सिस्टम में ये contactor लगा होता है। यही मेन होता है जो कि जो डक्टेबल को काम करवाता है, क्योंकि कंप्रेसर थ्री फेस का होता है और जो इंडोर होता है, इंडोर सिंगल फेस पे वर्क करता है, 220 पर वर्क करता है। लेकिन जो आउटडोर का कंप्रेसर है, कंप्रेसर वो थ्री फेस पे काम करता है। अब थ्री फेस को किस तरह से चलाना है, अब तो ऐसा तो है नहीं कि थ्री फेस को डायरेक्ट कनेक्शन दे दिया कंप्रेसर हमेशा चलता रहे, नहीं, कंप्रेसर हमेशा नहीं चलता रहता। कभी-कभी होता है डक्टेबल एसी में कि सीपी करंट छोड़ता है इंडोर, लेकिन फिर भी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है। फैन मोटर चलता है आउटडोर का, लेकिन कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है। उसका क्या रीज़न है, किस तरह से चेक करेंगे कि आखिर रीज़न कहाँ से है। ये आप देख सकते हैं हमारे पास सिर्फ ये contactor है, लेकिन आज मैं इस तरह से समझा दूंगा, इस तरह से वीडियो में इस तरह से समझाने की कोशिश करूंगा ताकि सारे कन्फ्यूजन आपके दूर हो जाएंगे। कंप्लीट वायरिंग मैं यहीं पे सिखा दूंगा, क्योंकि डक्टेबल एसी का मेन यही होता है contactor. अब देखिए कभी-कभी कंप्रेसर नहीं चलता है, मानिए कंप्रेसर नहीं चल रहा है डक्टेबल एसी का, इंडोर चल रहा है, सीपी करंट भी छोड़ रहा है, तो आपको कैसे चेक करना है? क्योंकि जो पहले सप्लाई इसकी समझ लीजिए कि किस तरह से इसकी सप्लाई होती है। कंप्रेसर को मेन सप्लाई 440 वोल्ट दिया जाता है, डायरेक्ट दिया जाता है। एक एमसीबी से डायरेक्ट कनेक्शन 440 वोल्ट दिया जाता है कंप्रेसर को, लेकिन कंप्रेसर डायरेक्ट चलता नहीं है, ये भी समझ लीजिए, डायरेक्ट नहीं चलता है। उसके लिए ये बीच में ब्रेकर लगाया जाता है ताकि जैसे सिंगल फेस का जो एयर कंडीशनर होता है वो जिस तरह से चलता है, जिस तरह से काम करता है, उसी तरह से ये काम करे। थ्री फेस का डायरेक्ट कनेक्शन दिया जाता है, लेकिन बीच में एक ब्रेकर लगाया जाता है। ये होता है contactor, यही ब्रेकर लगाया जाता है इसमें। अब देखिए सप्लाई इसकी कैसे होती है। यहाँ पर देखिए थ्री पोल contactor है ना, ये एक दो तीन, तीन पोल contactor है इसमें। यहाँ पर इनपुट सप्लाई दी जाती है 440 वोल्ट का इनपुट सप्लाई। यहाँ पर three line one, line two, line three, three phase का सप्लाई यहाँ पर दिया जाता है। इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन एक दोस्त ने हमारे पूछा है कि सीपी करंट छोड़ रहा है लेकिन फिर भी कंप्रेसर नहीं चल रहा है, तो थ्री फेस का कनेक्शन यहाँ पर दे दिया गया।
440 volt, line one, line two, line three, ये line one, line two, line three दे दिया गया। अब यहाँ से निकाल करके terminal one, terminal two, terminal three, ये निकाल करके कंप्रेसर के तीनों टर्मिनल में दे दिया गया। जैसे कि मैं यहाँ पर मैं दिखा दूँ आपको, यहाँ पर देखिए line one, line two, line three, terminal one, terminal two, terminal three, यहाँ पर तीनों लाइन दिया जाता है, तीन लाइन यहाँ पर दिया जाता है। आउटपुट यहाँ से तीनों में से terminal one, terminal two, terminal three तीनों वायर निकाल करके तीनों टर्मिनल पर दे दिया जाता है कंप्रेसर के। अब यहाँ पर देखिए एमसीबी हमेशा ऑन रहता है इसका, लेकिन फिर भी कंप्रेसर नहीं चल रहा है। क्यों? क्योंकि बीच में ब्रेकर है, यहाँ पर ब्रेक है बीच में। अब इनपुट से लेकर के आउटपुट को यहाँ से ए लाइन वन से लाइन टर्मिनल वन, लाइन टू से टर्मिनल टू, लाइन थ्री से टर्मिनल थ्री, इसको सप्लाई कब जाएगा? जब ये प्लंजर ऐसे नीचे दबेगा। अब ये प्लंजर किस तरह से है, देखिए यहाँ पर देखिए ना, इसका आप देख लीजिए कॉइल किस तरह से है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जुड़ा हुआ है, लेकिन फिर भी ये सप्लाई पास नहीं होगा। कब तक? जब तक कि एक यहाँ पर एक है ना, एक पत्ती जैसा है, अभी मैं खोल के दिखाऊंगा, इस तरह से नीचे जा कर के टच होगा तो ये जो यहाँ से सप्लाई यहाँ को है, ये तीनों ज्वाइंट हो जाएगा एक साथ में। ऐसे पत्ती लगी हुई है, ऐसे नीचे गिरेगा तो ये सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा और करंट आउटपुट हो जाएगा, करंट पास हो जाएगा और कंप्रेसर चलने लगेगा। तो ये है ना, इसको हम दबाने बार बार नहीं जाएंगे, इसको दबाने नहीं जाएंगे, ये ऑटोमेटिक दबता है, ऐसे दब जाता है। फिर जब उसके बाद रूम में कूलिंग हो जाती है, ये ऊपर उठ जाता है। कैसे? इसके लिए यहाँ पर ये कॉइल के पॉइंट दिए गए हैं। अब यहाँ पर 220 वोल्ट हो सकता है, 24 वोल्ट हो सकता है, contactor अलग-अलग तरह के आते हैं, तो इसमें वोल्टेज इसमें लिखा रहता है। जैसे कि ये हमारा कॉटन है, मैं नया एक चेंज किया हूँ, तो यहाँ पर आपको मैं दिखाऊँ, यहाँ पर पावर थ्री पोल, ये पोल होता है वन टू थ्री, ये थ्री पोल होता है। यहाँ पे जो लिखा है ना पावर थ्री पोल्स, ये थ्री पोल होता है, एक दो तीन। कुछ contactor आ, आते हैं ऐसे जो कि सिंगल फेस air conditioner में लगाया जाता है, उसमें एक दो, दो पोल होते हैं, सिर्फ दो पोल, तीन पोल नहीं होता है क्योंकि ये थ्री फेस का है इसलिए तीन पोल दिया गया है। सिंगल फेस होता है तो उसमें एक दो न्यूट्रल और लाइन दो दिया जाता है, तो ये थ्री पोल हो गया। एम्पियर रेटिंग ये आप देख सकते हैं, एम्पियर रेटिंग ये तीस एम्पियर तक ये कंट्रोल करेगा। और कॉइल वोल्टेज आप यहाँ पे देख सकते हैं, हर एक ये जो है ना contactor, हर contactor के ऊपर भी यहाँ भी लिखा जाता है और इस कॉटन के ऊपर भी लिखा जाता है जिसके अंदर पैकिंग होके आता है। कॉइल वोल्टेज 208 से लेकर के 240 वोल्ट एसी, यहाँ पे वी ए सी यहाँ पर लिखा है ना, वोल्टेज एसी करंट, ये एसी अल्टरनेटिव करंट है 220 का। अगर डीसी करंट होता तो यहाँ पर वीडीसी लिखा होता।
तो यहाँ पर वी ए सी लिखा है, यानी कि वोल्टेज अल्टरनेटिव करंट है, ये डीसी करंट नहीं है ये। तो ये 240 वोल्ट, 208 से 240 वोल्ट यानी कि 220 का करंट इसमें दिया जाएगा कॉइल में। कॉइल क्या होता है? ये होता है कॉइल। कॉइल के पॉइंट इसमें वाइंडिंग होता है, वायर भरे होते हैं कॉपर के। जिस तरह से आप देखे होंगे फ़ैन में जो वाइंडिंग होती है ना, फ़ैन में, फ़ैन मोटर में, उसी तरह से कॉपर के वायर इसमें भरे जाते हैं। एक यहाँ पर इनपुट ये होता है, ये आउटपुट, यानी कि ये इनपुट होता है, ये आउटपुट होता है, लेकिन दोनों को मिला करके दोनों में सप्लाई दी जाती है। तब इस तरह से वाइंडिंग होता है। वाइंडिंग फ़ैन में किस तरह से होता है, दोनों शॉर्ट करते हैं तो चलता है फ़ैन। उसी तरह से एक न्यूट्रल सप्लाई, एक लाइन सप्लाई यहाँ पर देते हैं। तब क्या होता है कि वो मैग्नेट बनाता है, कॉइल जो होते हैं उसके अंदर मैग्नेट बनाता है और इस प्लंजर को अपनी तरफ खींच लेता है। ऐसे प्लंजर को अपनी तरफ खींच लेता है तो ये दोनों शॉर्ट हो जाता है और कंप्रेसर चलने लगता है। अब ये काम कैसे करता है इसको भी समझ लीजिए। पहले थ्री फेज़ का करंट यहाँ पर डायरेक्ट दिया जाता है कंप्रेसर को, लेकिन कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है। अब यहाँ से आउटडोर से 220 का करंट एक न्यूट्रल एक लाइन सप्लाई कहीं से भी, यहाँ से यहाँ से कहीं से भी निकाल करके एक लाइन सप्लाई और एक न्यूट्रल सप्लाई कहीं से भी इंडोर को भेज दिया जाता है इंडोर में। अब इंडोर में चला गया। अब इंडोर जब स्टार्ट हुआ, पीसीबी उसका वर्क किया, उसके दो मिनट के बाद एक सीपी करंट निकलता है, कंट्रोल वायर, जो कि पीसीबी के रिले से निकलता है कंट्रोल वायर। वो कहाँ पे आता है? यहाँ पे आता है। ये एक कॉइल का एक पॉइंट है, यहाँ पर लाइन सप्लाई आता है जो कि कंट्रोल वायर जिसे सीपी कहते हैं, वो आता है यहाँ पर। एक न्यूट्रल सप्लाई कहीं से भी निकाल करके हम इसको दे देना है। एक न्यूट्रल सप्लाई, एक लाइन सप्लाई रिले से निकल के आता है, यहाँ पे आता है। उसके बाद एक कॉइल काम करता है, उसके बाद ये प्लंजर नीचे चला जाता है, ये नीचे चला जाता है। उसके बाद ये पॉइंट्स शॉर्ट हो जाते हैं और कंप्रेसर चलने लगता है। जैसे कि मैं एग्जांपल यहाँ पर मैं खोल के दिखा दूँ कि किस तरह से ये प्लंजर दबता है और किस तरह से शॉर्टिंग होता है। और मैं इसका इनपुट से आउटपुट सप्लाई भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन लेकिन हाँ, जो भी मैं बताता हूँ इतनी बारीकी से बताता हूँ कि एक बार मेरा वीडियो देखने के बाद दोबारा कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। एक बार में समझ में नहीं आता है तो दो बार वीडियो को देखें। अब ये देखिए, यहाँ पर ये वाला है प्लंजर, ये देखिए आप देख सकते हैं किस तरह से है। मैं किस तरह से दिखाऊं ताकि आपको समझ में आए। ये इनपुट यहाँ तक जा कर के रुक गया है, ये आउटपुट यहाँ तक रुक गया है, लेकिन ये दोनों दोनों को शॉर्ट कर रहा है। ये देखिए पीला वाला है ना, पीला वाला, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक शॉर्ट कर रहा है। कब शॉर्ट करेगा अभी मैं दिखाऊं। ये देखिए इतना ऊपर है, देखिए Line one, line two, line three तीनों ऊपर है। कितना ऊपर है? उतना ऊपर है। अब ये जब मैग्नेट बनाता है तो ये क्या करता है कि प्लंजर अभी देखिए जब शॉर्ट होगा, जब नीचे दबेगा तो कैसे शॉर्ट होता है, ये अभी देखिए दिख रहा है, ये देखिए, ये देखिए शॉर्ट हो गया ना, ये देखिए शॉर्ट हो गया, उठ गया, शॉर्ट हो गया। ये पत्ती यहाँ से लेकर के एक ही पत्ती है। अब दूसरी साइड में देखिए, दूसरी साइड में ही उतना उठा हुआ है, देखिए ये ऐसे नीचे दबेगा, देखिए शॉर्ट हो गया। यहाँ से इस, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पत्ती शॉर्ट कर दे रहा है। जो लाइन वन और terminal one, line two terminal two, line three terminal three को एक साथ में ऐसे शॉर्ट कर दे रहा है। देखिए ये देखिए ये शॉर्ट कर दे रहा है, इनपुट से लेकर के आउटपुट को शॉर्ट कर रहा है। तब ये यहाँ से करंट यहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ से करंट यहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ से करंट यहाँ पहुँच जाएगा, तब कंप्रेसर चलने लगेगा। अब देखिए, अब रूम में जब कूलिंग हो जाती है, रूम में कूलिंग होने के बाद क्या होगा कि सेंसर सिग्नल भेजेगा पीसीबी को, पीसीबी प्रोसेस करेगा। उसके बाद रिले क्या करेगा, रिले का सप्लाई कट हो जाएगा। तो क्या होगा कि यहाँ पे करंट आना बंद हो जाएगा। सीपी का जो करंट आ रहा है ना यहाँ पर लाइन सप्लाई, यहाँ पर आना बंद हो जाएगा। और जब यहाँ पर आना बंद हो गया तो फिर से क्या होगा कि ये कॉयल का करंट टूट जाएगा और ये प्लंजर फिर वापस ऊपर चला जाएगा। ये नीचे है ना, ये ऊपर चला जाएगा। जब ऊपर चला जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक का करंट छूट जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का करंट फिर से ब्रेक हो जाएगा और कंप्रेसर बंद हो जाएगा। ये कंप्लीट प्रोसेस है थ्री फेस का। जो डक्टेबल एसी होता है, प्लांट एसी होता है, वीआरएफ होता है, एचवीएसी, जितने भी बड़े-बड़े यूनिट होते हैं जो कि थ्री फेस पे वर्क करते हैं 440 वोल्ट पे, वो सारे एसीओ में ये लगा होता है। तो इस तरह से ये काम करता है। अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये काम करता है, कैसे इनपुट से सप्लाई आउटपुट होता है, इसको समझ लीजिए। मैं इसको बंद कर देता हूँ। अभी मैं दो दिन पहले मैं इसको चेंज किया हूँ, इसलिए मैं ये वीडियो बनाने के लिए मैं ये रखा था। मैं कोई भी सामान जो पुराना होता है मैं चेंज करता हूँ, रिप्लेस करता हूँ, उसे मैं फेंकता नहीं हूँ, ताकि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ और दिखा सकूँ आपको। अब देखिए, इसे आप क्लैम्प मीटर से भी चेक कर सकते हैं, सीरीज बल्ब से भी चेक कर सकते हैं। आपको ऐसे चेक करना है तो यहाँ पर 220 का करंट दीजिए और ये प्लंजर फटाक से नीचे खट करके आवाज़ आएगा और ये नीचे चला जाएगा। फिर कनेक्शन यहाँ से हटाएंगे तो ये ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर 220 का करंट दे देंगे जब, तो इसको चेक करने के लिए अभी देखिए, क्लैम्प मीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पे सेट करना है, बीप टोन पे आपको सुनाई दे रहा है। ये देखिए, अभी मैं आपके सामने मैं चेक करता हूँ इसको, यहाँ से इनपुट से लेकर के आउटपुट तक देखिए रीडिंग नहीं आ रहा है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक रीडिंग नहीं आ रहा है टर्मिनल टू में। उसके बाद लाइन वन में भी यहाँ पे भी विप का साउंड नहीं आ रहा है। अब कब आएगा? जब ये प्लंजर नीचे दबेगा, जब सप्लाई इनपुट से लेकर के आउटपुट को देगा, तब ये बीप का साउंड आएगा। तो इसको मैं दबा के रखता हूँ और यहाँ से करंट मैं यहाँ को चेक करता हूँ। ब्लर हो गया, यहाँ से देखिए इसको मैं दबा के रखा हूँ प्लंजर को, और यहाँ से इनपुट से लेकर के आउटपुट तक ये देखिए बज रहा है। ये लाइन थ्री में है। अब लाइन टू में मैं चेक करता हूँ, ये देखिए लाइन टू में भी बज रहा है। अब लाइन वन में चेक करता हूँ, देखिए इसमें भी बज रहा है। मतलब इनपुट से लेकर के आउटपुट को करंट ये दे दिया है। क्यों? क्योंकि ये प्लंजर दबा हुआ है, यहाँ से सप्लाई यहाँ को शॉर्ट किया है, तो ये इनपुट से आउटपुट को करंट दे दिया है। अब इसे छोड़ देते हैं हम। अब फिर से हम चेक करते हैं, ये देखिए कुछ नहीं बता रहा है, ये देखिए कुछ नहीं बता रहा है, यहाँ पर देखिए कुछ नहीं बता रहा है। अब ज्यों ही ये ऐसे दब जाएगा, उसके बाद देखिए इनपुट से लेकर के आउटपुट तक ये करंट बताने लगा। देखिए, अच्छा एक चीज़ प्लस पॉइंट में एक चीज़ और मैं बताता हूँ। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक कॉइल है ना, ये कॉइल में बीच में कहीं जल जाता है, जो पत्ती है ना जो शॉर्ट कर रहा है ऐसे, वो पत्ती कभी-कभी जल जाता है, या तो ये जो पीले कलर का है ये प्लेट, ये भी कभी-कभी जल जाता है। तो देखने में बाहर से कॉन्टेक्टर साफ दिखता है, साफ सुथरा दिखता है, लेकिन पता नहीं चलता है। उसे कैसे पता चलेगा कि पहले हम ये टर्मिनल पर तीनों है ना, तीनों line one, line two, line three पर एक इस पे रखेंगे, एक इस पे रखेंगे वोल्टेज चेक करने के लिए। यहाँ पर चेक करेंगे 440 वोल्ट दिखा रहा है, यहाँ पर चेक करेंगे यहाँ पर 440 वोल्ट दिखा रहा है, यहाँ से यहाँ चेक करेंगे यहाँ भी 440 वोल्ट दिखा रहा है, और यहाँ से यहाँ चेक करेंगे ये भी चालीस चार सौ चालीस वोल्ट दिखा रहा है, यहाँ से यहाँ चेक करेंगे ये भी 440 वोल्ट दिखा रहा है। इनपुट 440 वोल्ट दिखा रहा है, मतलब ये कंफर्म हो गया कि हमारे एमसीबी से एमसीबी से जो करंट निकल रहा है वो यहाँ पर करंट बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है 440 वोल्ट का। अब हमें आउटपुट चेक करना है किस पोजीशन में, जब ये हमारा contactor ऑन हो, यानी कि सीपी का करंट यहाँ पे आया है और ये प्लंजर नीचे दबा हुआ है, फिर भी कंप्रेसर नहीं चल रहा है, तो दूसरी साइड में हमको चेक करना है। ये दोनों पर चेक करना है 440 वोल्ट आ रहा है, ये दोनों पे चेक करना है 440 वोल्ट आ रहा है।
ये दोनों पे चेक करना है 440 वोल्ट आ रहा है, ये दोनों पे चेक करना है 440 वोल्ट आ रहा है। तीनों पे अगर 440 वोल्ट आ रहे हैं तो भी कंप्रेसर नहीं चल रहा है, तो फिर समझ लीजिए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है कंप्रेसर में। अब यहाँ से लेकर के ये contactor का आउटपुट है, यहाँ से लेकर के कंप्रेसर के टर्मिनल तक जो वायर होते हैं, यानी कि एक मीटर का, डेढ़ मीटर का, एक मीटर से कम का, जितने का भी वायर लगे हुए हैं तीनों टर्मिनल पर, जो यहाँ से तीनों से जा रहा है ना टर्मिनल पे, उन तीनों वायर को चेक करना, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई वायर जल गया है, कट गया है। अगर कट गया होगा तो भी किसी एक टर्मिनल का वायर कटा होगा तो भी नहीं चलेगा कंप्रेसर। तो तीनों वायर को चेक कर लेना है। अगर तीनों वायर सही हैं तब आपको कंप्रेसर के टर्मिनल को चेक करना है। कंप्रेसर के टर्मिनल को चेक करना है। उस समय ये कंफर्म आपको करना है कि कंप्रेसर आपका हीटअप नहीं होना चाहिए। अगर कंप्रेसर हीटअप होगा तो भी किसी एक पॉइंट पर, किसी एक टर्मिनल पर आपको नहीं दिखाएगा रीडिंग। तो अगर कंप्रेसर ठंडा है फिर भी किसी एक में अगर टर्मिनल, अब देखिए ती-, थ्री फेस का कंप्रेसर है, चेक, चेक करने का तरीका जो है ना, तीनों पर एक समान रीडिंग दिखाना चाहिए। ऐसा नहीं कि को-, कुछ में जैसे रनिंग स्टार्टिंग कॉमन चेक करते हैं अप डाउन दिखाता है, उस तरह से नहीं दिखाना चाहिए। तीनों में रीडिंग सेम दिखानी चाहिए थ्री फेस का कंप्रेसर चेक करते समय। अगर तीनों में सेम दिखा रहा है या तो तीनों पर वीप, वीप बज रहा है और सेम दिखा रहा है रीडिंग तो सही है। किसी दो पर वीप का साउंड आ रहा है और एक पर वीप का साउंड नहीं आ रहा है तो भी कंप्रेसर ख़राब माना जाएगा। तीनों यानी कि अगर साइलेंट है तो तीनों पे साइलेंट सिर्फ रीडिंग दिखानी चाहिए। अगर तीनों पर वीप साउंड आ रहा है तो तीनों पर वीप साउंड दिखाना चाहिए और रीडिंग सेम दिखानी चाहिए तीनों पर। अगर ऐसा है तो कंप्रेसर सही है। अगर ऐसा नहीं है, अगर अप डाउन दिखा रहा है रीडिंग और दो पर वीप का साउंड दिखा रहा है, एक में साइलेंट दिखा रहा है, तो फिर कंप्रेसर ख़राब माना जाएगा। ये कंप्लीट प्रोसेस होता है कंप्रेसर को चेक करने का, थ्री फेज डक्टेबल एसी का। इसी तरह से कनेक्शन किया जाता है। मुझे लगता है कि आपके समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। तो ये आज के लिए बस इतना ही था। अगर मैं आप मुझे फेसबुक पर वीडियो को देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।